जार्खन अंदुलनकारी संघर्स मूर्चा ने आरोप लगाया है कि राजसरकार अंदुलनकारियों को चिन्हित करने के काम में ध्यान नहीं दे रही है 63,000 आवेदन आयोग को मिले हैं लेकिन उनमें से अभी तक कोई भी कारवाई नहीं हो पाई है और लोगों के चिन्हित करन का काम बाकी है आयोग ने संघर्स मूर्चा ने ये भी आरोप लगाया है कि खुद शिवू सोरेन का नाम गजट में अब तक शामिल नहीं है उन्होंने कहा है कि सरकार को गंभीर होकर सबसे पहले शिवू सोरेन का नाम शामिल करना चाहिए और उसके साथ जिन पचास जार लोगों का चिन्हित करन बाकी है उन सब ही के नामों को भी सूची में अस्थान दिया जाना चाहिए क्या कुछ कहा गया है सुनाते हम आपको मुखमंत्री है लेकिन विडमना ये है कि आज तक मुखमंत्री हैमन सोरेन गृफ बिभाग भी उनके पास है लेकिन अपने पिता बीर सिवू सोरेन का नाम जारखन अंदोलनकारी के रूप में चिन्हित भी नहीं किये है उनका नाम गजट में नहीं आना ये जारखन राज के लिए दुरभाग की बात है आज जारखन अंदोलनकारी चिनहितिकरन आयोग बना है जिसमें के 63,289 अंदोलनकारी लोगों ने आवेदन किया है लेकिन आज भी करीबन 50,000 से उपर लोगों का चिनहितिकरन का काम अर्ष्थगित है नहीं हो सका है आयोग गठन हुए अभी 3 मेहना 8 दिन आज हो गया है लेकिन आज तक एक भी अंदोलनकारी चिनहितिकरन का नाम परकासित नहीं हुआ ना चिनहितिकरन का आरम हुआ है